Hi everyone, welcome again uh, in Asyncapp's and this is your host Navneet Prajapati. So हम लोगों ने पिछले वीडियो में अपना डायरेक्टरी सेटअप कर लिया था पूरा और ये प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया था एंड इस वीडियो में हम लोग uh, अपने एक एपीआई को मतलब एपीआई कॉल को हिट करेंगे, ठीक है। ट्राई करेंगे ये दोनों हो जाए। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना होगा, आ, इसका ये जो हमारी आ, इसका ये जो हमारी एंड पॉइंट है इसको एक कांस्टेंट बना के हम लोगों को उधर स्टोर करना होगा, ठीक है। इसको तो कांस्टेंट बना के हम लोगों को स्टोर करना है, तो उसके लिए हम लोग कांस्टेंट वाली फाइल में जाएंगे एंड इधर हम लोग एक डार्ट की फाइल बनाएंगे, इसका नाम रखेंगे API end points, API end points. और इधर हम लोग अपना बेसिकली फाइनल स्ट्रिंग और ये हमारा रहेगा जियो, ओके, इसका नाम रख देते हैं हम लोग के जियो लोकेशन एंड इसको हम लोग इधर कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। ओके, तो इसको मैंने स्ट्रिंग में नहीं रखा एंड इधर से अपना, ठीक है, तो ये हो गया। और इसको थोड़ा सा इधर, ठीक है, तो इधर ये अपना अपने को एंड पॉइंट एंड पॉइंट के साथ साथ अपने को ये जो एपीआई की है इसको भी इधर लगाना है। तो हम लोग इधर ना केवल हम लोग अपने आ, बेस जो हमारा बेस बेस यूआरएल है उसको रखेंगे। सॉरी, मैं ये जियो लोकेशन करके रख दिया जो भी है, तो इसको हम लोग हटाते हैं और एक और बना लेते हैं। सबसे पहले तो एक योर एपीआई की करके आ, फाइनल स्ट्रिंग एपीआई की इज इक्वल टू कुछ इधर रहेगा। अभी मैं एपीआई की हमारी जो भी रहेगी इधर कॉपी करके लगा दूंगा और आप लोग ये, ये वाली एपीआई की ना यूज़ करिएगा, बेसिकली आप नहीं कर पाएंगे यूज क्योंकि मैं वीडियो बनाने के बाद उस एपीआई की को डिलीट कर देने वाला हूँ, ठीक है। तो ये हो गया एंड इधर से ये बाकी का जो एंड पॉइंट है ये इसको हम लोग हटा देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, हट गया, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। और इधर से सबसे पहले क्या करते हैं अपने को आम, अपने को चाहिए अपनी एपीआई की, एपीआई कीज, ठीक है। तो अभी ये डिफ़ॉल्ट एपीआई की है, मैं वीडियो पब्लिश करने के बाद ये एपीआई की डिलीट कर दूंगा, जिससे कि आप लोग यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग अपना खुद का बनाइएगा एंड यूज़ करिएगा। तो इसको क्या करना, ओके कॉन्स्ट मैंने नहीं बनाया इसको, इसको भी कॉन्स्ट बना देता हूँ मैं, फाइनल एंड कॉन्स्ट, ठीक है। Okay replace final with const, ठीक है। तो ये कांस्टेंट रहेगा अपना, इसको थोड़ा सा फॉर्मेट कर देते हैं हम लोग, ठीक है। एंड, uh, ये चीज़ हो गई। और ये क्या बोल रहा है, ठीक है कुछ भी बोले, इसको हमको कोई मतलब नहीं है। और अभी क्या कर, अपना ये एंड पॉइंट लग गया इधर, और हम लोग क्या करेंगे अब एक रिपोजिटरी बनाएंगे, ठीक है। रिपोजिटरी डार्ट फाइल बनाएंगे इधर, और इसमें हम लोग अपनी दोनों एपीआई को कॉल करेंगे, ठीक है। बेसिकली दो एपीआई हमको कॉल करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले इसका नाम दे देता हूँ मैं, उम, weather, uh, weather dot repo, weather dot repository, repo means repository, ठीक है। एंड, uh, इधर क्या करना हमको, अब मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे, ठीक है। तो बेसिकली सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, सबसे पहले हम लोगों को, अ, Flutter H T T P package को इंस्टॉल करना है अपने इस, अ, प्रोजेक्ट में, ठीक है। Flutter H T T P, ठीक, और इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे इधर से। तो इधर रीडमी में जाके आप इसका डॉक्यूमेंटेशन भी देख सकते हो कि कैसे चीज़ें वर्क करती हैं, आ, इसके साथ हमारी। तो वो मैं अभी करके दिखाऊंगा आप लोगों को लाइव एग्जांपल। तो इधर से हम लोग जाते हैं अपने टर्मिनल में और इसको पेस्ट करते हैं। इससे हमारा जो हमारी, आ, जो डिपेंडेंसी है वो डाउनलोड हो जाएगी। आप इधर जाके देख सकते हो pubspec dot Y M L में। आम, यहाँ पे आपको H T T P package one point one point zero आपको इधर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। एंड इधर क्या करेंगे हम लोग, आ, इधर एक क्लास बना लेते हैं। क्लास का नाम हो जाएगा वेदर रेपो, ठीक है, वेदर रेपो। और इधर क्या करना होगा हमको, अपने H T T P को, H T T P package को इधर इंपोर्ट करना होगा, ठीक है। Import, uh, package H T T P dart as, इसको एज एच टी टी पी, ठीक है। तो ये हमारा हो गया हमारा एच टी टी पी पैकेज। और फिर एक हम अब हम लोगों को क्या करना है, इधर स्टैट एक हम लोग स्टैटिक, स्टैटिक पहले तो वाइड ही बनाते हैं हम लोग, वाइड फंक्शन, एक फंक्शन बनाते हैं। बेसिकली ये एक फंक्शन मैं बनाने जा रहा हूँ जिधर हम लोग एपीआई कॉल को अपने हिट करेंगे, ठीक है। तो आ, हम इधर क्या करने वाले हैं, इधर हम लोग एक वाइड एक फंक्शन बना रहे हैं जिस जिधर हम लोग अपने एपीआई को हिट करेंगे। तो उसका नाम मैं दे रहा हूँ, क्या नाम दूँ इसको, मेरी पहली वाली एपीआई का क्या नाम है, आ, ओके जियो डाटा, ठीक है। तो गेट जियो डाटा, इससे हम लोग अपने जियो लोकेशन को इधर से गेट कर पाएंगे, ठीक है। और अब हम अब आगे हम लोगों को क्या करना होगा, बेसिकली हम लोगों को इसमें अपने पहले सबसे पहले हमको अपनी जो हमारी यू आर आई है उसको डिसाइड मतलब बनाना होगा। तो आ, सबसे पहले हम लोगों को H T T P dot get, अब इधर आप देख सकते हो, इस पे अगर आप हॉवर करेंगे तो इधर क्या कह रहा है, इस गेट ये जो रिस्पॉन्स देगा हमारा, ये फ्यूचर रिस्पॉन्स देगा, और फिर इसको एक यू आर आई चाहिए, यू आर आई का यू आर एल चाहिए, और इस अगर हेडर नेसेसरी है तो हेडर भी चाहिए, ठीक है। तो हम लोग इधर इसको you are, U R L जो हमारा वो हम लोग इसको प्रोवाइड करवाते हैं। आ, सबसे पहले तो इधर, इधर U R I, U R I dot parse, और फिर इधर अपने यू आर एल की जो, आपकी जो मेन यू आर एल है उसको आप इधर दे देंगे, ठीक है। तो हमारी मेन यू आर एल क्या है, मेन you are, U R L का नाम, ओके, तो इसका नाम मैं बदल के बेस यू आर एल, ठीक है, बेस यू आर एल हमारी ये है, इसको हम लोग कॉपी करते हैं, रिपोजिटरी में जाते हैं, यहाँ पे लगाते हैं और इसको हम लोग इंपोर्ट करते हैं। सबसे पहले तो इंपोर्ट करते हैं, ओके, तो इंपोर्ट हो गया। आ, ये हमारा बेस यू आर एल है, प्लस बेस यू आर एल के साथ हमको और क्या-क्या चीज़ें चाहिए, तो इधर जाते हैं, बेस यू आर एल के साथ हमको इतनी सारी चीज़ें और चाहिए, ठीक है। इसको कॉपी करते हैं एंड, uh, प्लस ये सारी चीज़ें हमारी हो गई। ओके, तो ये स्ट्रिंग फॉर्मेट में रहना है, इसको हम लोग स्ट्रिंग बनाते हैं, ठीक है। और क्या चाहिए, और इधर हमको हमारा जो एपीआई की है वो चाहिए, तो एपीआई की हमने उधर स्टोर कर रखी है, तो इसका क्या नाम रखा हमने, योर एपीआई की, हटा एपीआई की कर देता हूँ मैं। तो इधर से ले जाके हम लोग इधर एपीआई की डालेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। और एक काम और कर सकते हैं हम लोग, इस चीज़ को ना, इस पूरे चीज़ को हम लोग, अ, एक, अ, अलग से यूआरआई बना के उधर भी स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे इस पे गेट, अ, इस पे हॉवर करेंगे तो यूआरआई, अ, ओके ठीक है, ऐसे ही रहने देते हैं अभी, कोई दिक्कत नहीं है। मैं जस्ट इसको प्रिंट करना चाह रहा था कि प्रिंट करके हम लोग चेक करते हैं, देखते हैं इसका होता क्या है, ये क्या है। तो अगर मैं इसको प्रिंट करूं, इस पूरे चीज़ को प्रिंट करूं कि इसमें क्या चीज़ आ रहा है, तो देखते हैं क्या होता है। आ, प्रिंट, और इसमें एक ऑब्जेक्ट जाएगा, तो हम लोग इस पूरे ऑब्जेक्ट को ले जाके डाल देते हैं, ठीक है, इधर, ठीक। और इधर से हटाते हैं और इसको कमेंट करते हैं। बेसिकली हम लोग अपना टेस्ट कर रहे हैं कि हमारा, आ, हमारी चीज़ काम कर रही है या नहीं। और उस, उससे पहले हमको इसको अवेट वन अवेट करना होगा, अवेट, ठीक है। अवेट करने से पहले हमको इधर इसको एसिंक बनाना होगा, एसिंक्रोनस फंक्शन बना दिया। ओके सॉरी, मैं <laughs> पूरे क्लास को ही एसिंक्रोनस बना रहा हूँ। बेसिकली हमको केवल इस फंक्शन को एसिंक्रोनस बनाना है, तो एसिंक, और इधर अब हम लोग अवेट यूज कर सकते हैं, अवेट, ठीक है। तो ये हो गया। या फिर इसको एक काम करता हूँ, इसको हम लोग कॉपी कट करते हैं और इधर एक वेरिएबल बनाते हैं रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स इधर इसमें स्टोर कर लेते हैं इसको, और इस रिस्पॉन्स को हम लोग यहाँ पे प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है। इसको हटा देते हैं तो, और इसको मैं रिफॉर्मेट कर लेता हूँ थोड़ा सा जगह, ठीक है। अब इस चीज़ को हम लोग कॉल करते हैं, कॉल करके चेक करते हैं, देखते हैं कि ये काम वाम कर रही है या फिर ऐसे ही बना दी हम लोग, ठीक है। तो हम लोग अपने, अ, मेन डॉट डार्ट में जाएंगे एंड, अ, यहीं पे इसको कॉल करते हैं, ठीक है। अ, यहीं पे कॉल कर लेते हैं, ठीक है। तो रिपोजिटरी और वेदर रिपोजिटरी, इसको करते हैं हम लोग इधर से इंपोर्ट और फिर डॉट गेट जियो डाटा, ठीक है, ये हो गया। एंड, uh, ओके, सो यही है। एंड इसमें हम लोग प्रिंट कर रहे हैं, प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। तो रन करते हैं फिर से और अपने रन वाले सेक्शन में इधर जाके हम लोग देखते हैं। ओके, तो इंस्टेंट और इंस्टेंट ऑफ, अ, रिस्पॉन्स हमको इधर मिल रहा है। तो इसका रिस्पॉन्स मिल तो रहा है हम लोगों को, लेकिन हम लोग प्रिंट नहीं करवा रहे हैं अभी। तो बेसिकली हमको इधर डॉट बॉडी अगर ये प्रिंट करवाएंगे तब हम लोगों को अपना डाटा मिल जाएगा, ठीक है। अब फिर से प्रिंट करवाते हैं और चेक करते हैं। तो ये रहा, आ, ये आपको लॉग में आपको डाटा पूरा मिल रहा है कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। ठीक है, सब कुछ सही है अपना, सब कुछ बढ़िया चल रहा है मतलब। और हम लोग अब क्या करेंगे, आ, ये जो चीज़ है इस चीज़ को हम लोग एक स्ट्रिंग में स्टोर कर लेंगे, ठीक है। तो इधर हम लोग एक स्ट्रिंग बनाते हैं, स्ट्रिंग और यूआरएल जिसका नाम दे देंगे और इसमें हम लोग ये डाल देंगे, ठीक है। और इस यूआरएल को यहाँ पर ले जाकर अपना यूज कर लेंगे, ठीक है। I think समझ गए होंगे आप लोग कि ये क्या चीज़ हुई है। और हम लोग इधर क्या करेंगे, यूआरएल को भी अपने प्रिंट करवा लेंगे, प्रिंट करवाएंगे यूआरएल को, ठीक है। बेसिकली मैं आपको कॉल करना बता रहा हूँ कि कैसे चीज़ें कॉल होती हैं, कैसे एपीआई कॉल होती है। तो ये रही आपकी यूआरएल, ठीक है। इस यूआरएल पे हमको ये डाटा मिल रहा है। अब इस यूआरएल को अपने ना हम लोग क्या करते हैं, अपने क्रोम ब्राउजर में ले चल के ओपन करते हैं, देखते हैं इधर से क्या डाटा मिल रहा है हमको। वहाँ पे हमको, यहाँ पे हमको अच्छे से समझ नहीं आ रहा ना, ये चीज़ हमको अच्छे से समझ नहीं आ रही कि ये क्या, क्या डाटा है इधर। तो जेसन फॉर्मेट में हमको क्या डाटा मिल रहा है इधर हम लोग देखते हैं वही चीज़ कॉल करके। तो ये यूआरएल है और ये आपको डाटा मिल रहा है। बेसिकली हम लोग यहाँ पे लंदन पास कर रहे हैं और इस लन-, लंदन के अकॉर्डिंग हमको ये कॉल बैक मिल रहा है, ठीक है। तो ये वाला हमको जो मॉडल हमारा बेसिकली इस रि-, ये जो हमारा रिस्पॉन्स है इसको हमको मॉडल बनाना है अब, ठीक है। हम लोग डायरेक्टली यूज नहीं करेंगे ये चीज़, हमको इसको मॉडल में कन्वर्ट करके यूज करना है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम, मैं उसके लिए भी चीज़ बताता हूँ एक बहुत अच्छा शॉर्टकट और आपको बहुत पसंद आएगा। सबसे पहले तो हम लोग इधर क्या करेंगे, आ, लाइव लिव फॉर लिव वाले डायरेक्टरी में हम लोग एक और डायरेक्टरी क्रिएट करेंगे जिसका नाम रखेंगे मॉडल्स, मॉडल्स, इधर मॉडल्स रहेंगे अपने। और अब हम लोग चलते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र में, और ये हमारा एपीआई का रिस्पॉन्स है, ठीक है, जो हमने उधर कॉल किया था और उसकी हमको एंड पॉइंट मिल गई तो हम इधर भी कॉल कर पा रहे हैं, ठीक है। इसके रिस्पॉन्स को आप कॉपी करिए, कंट्रोल प्लस ए से ऑल का ऑल सेलेक्ट करके कॉपी करिए और फिर इधर सर्च करिए जेसन टू डार्ट। अब ये क्या चीज़ है, ये जेसन टू डार्ट ना आपको जो आपका ये रिस्पॉन्स है उस रिस्पॉन्स को कन्वर्ट करके दे देगा आपको डार्ट के कोड में, ठीक है, डार्ट के मॉडल में बेसिकली। तो ये हो गया हमारा, अ, जेसन, और इसका ये जो कमेंट है ये हम लोग हटा देते हैं, कमेंट की वजह से एरर आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ है, और इसमें हम लोग अपना इसके जो हमारा क्लास होगा, ये जनरेट होगा क्लास, उसका नाम दे देते हैं, तो जियो डाटा, जियो डाटा करके, एंड फिर इसको क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं, आप लोगों को आ, ये मिल गया पूरा आपको क्लास इसका। और बेसिकली हमको ये चीज़ नहीं चाहिए, लोकल नेम नहीं चाहिए, तो उसको अभी हम लोग चल के अपना हटा देंगे, ठीक है। और इधर से कॉपी करेंगे आप लोग एंड अपने इधर जाएंगे एंड मॉडल्स में एक और क्लास या फिर एक फाइल बनाएंगे, सॉरी एक फाइल बनाएंगे डार्ट की, और इसका नाम दे देंगे जियो, अ, जियो डाटा डॉट मॉडल, ठीक है, जियो डाटा डॉट मॉडल। इधर इसको पेस्ट कर देंगे एंड व्हाट हैपेन।